आइए फ्रेंड्स, आज बनाएंगे मठरी, वो भी लेयर वाली। उसके लिए 300 ग्राम मैदा ली है मैंने और इसमें 100 ग्राम डालेंगे रवा। 100 ग्राम रवा है, इससे एकदम खस्ता और बहुत ही सॉफ्ट मठरी बनकर तैयार होंगी। और इसमें एक बड़ी चम्मच भर के डालिए कसूरी मेथी मेथी इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, इसे ज़रूर डालिएगा फ्रेंड, इसे स्किप बिल्कुल भी मत कीजिएगा। और एक चम्मच डालेंगे अजवाइन, इसे हाथ से अच्छे से क्रश करके डाल देते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Maa Annapurna Rasoi में। अजवाइन को अच्छे से क्रश करके डाल दिया है और इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। और कोई ज़्यादा इसमें बाहर की चीज़ नहीं डाली जाती है, बहुत ही जल्दी से बनकर तैयार हो जाएंगे। और लगभग हमारे ये 400 ग्राम रवा और मैदा है, तो इसमें हम 100 ग्राम देसी घी डालेंगे। फ्रेंड्स, आप चाहो तो कोई ऑयल भी यूज कर सकते हैं, लेकिन घी है तो घी की वजह से एकदम बहुत सॉफ्ट बनती हैं, क्योंकि घी एकदम जम जाता है जब ठंडे होने के बाद में, तो एकदम बहुत सॉफ्ट बनती हैं। और इतना घी डालें कि हाँ, ऐसा हम हाथ से इसे मुट्ठी बनाएं तो मैदा की जो है वो मुट्ठी बन जाए, समझ लो बिल्कुल परफेक्ट मोन इसमें पड़ गया है। और हल्के गुनगुने पानी से इस आटे को हम लगा लेते हैं, ना ही ज़्यादा टाइट और ना ही ज़्यादा मुलायम, बिल्कुल नॉर्मल मीडियम में, मीडियम साइज में आटा लगाएंगे, क्योंकि ज़्यादा टाइट हो जाएगा फिर भी नहीं बढ़ेंगी क्योंकि फट जाएंगी, और ज़्यादा पतला हो जाएगा तो वैसे चिपकेंगे। इसके लिए हम ज़्यादा ना ही टाइट लगाएंगे और ना ही ज़्यादा मुलायम लगाएंगे, बिल्कुल सॉफ्ट आटा जो हम फुलकों का लगाते हैं उस तरह का इसे लगाकर तैयार करेंगे। देखिए आटा लगकर हो गया है तैयार। इसे अब 2 से 3 मिनट के लिए हम गीले कपड़े से ढक के रख देते हैं। देखिए बिल्कुल सॉफ्ट आटा है, इससे जो रवा है हमारा अच्छे से फूल जाए, इसके लिए हम 2 से 3 मिनट के लिए इसे रेस्ट पर छोड़ेंगे। गीला कपड़ा इसमें लगा दिया है, वो भी गुनगुने पानी से लगाया है। देखते हैं हटा कर 3 मिनट हो गए हैं। आटा देखिए हमारा बिल्कुल लग के सॉफ्ट तैयार हो गया है। और फ्रेंड्स, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा, जो आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन है वो आप तक पहुंच सकें वीडियो। देखिए इस साइज़ के हम इसकी लोई तोड़ लेंगे, मतलब जैसा हमारी पूड़ी बनाते हैं हम उस साइज़ की। आप चाहो तो 8 पूड़ी की लेयर बना सकते हैं, 7 की बना सकते हैं, 6 की बना सकते हैं, जैसी आपको लगे। मैं सात की, 7 लेयर की मठरी बनाऊंगी। इसके लिए छोटी छोटी, आप छोटी बड़ी जितनी भी बड़ी पूड़ी बनाना चाहें उतनी बड़ी बना सकते हैं।
इस तरह से बहुत जल्दी से पूड़ी हमारी बेलकर तैयार हो जाएगी। इसे हम इस तरह से बढ़ा लेते हैं। ये बिल गई, इसे एक साइड में रख दें। सभी को इसी तरह से हम बेल लेंगे। बेल के सबको कर लिया है तैयार। अब मैंने इसमें एक चम्मच अरारोट लिया है और एक चम्मच डाला है देसी घी। अब इससे हम इसमें परत लगाने के लिए इसे अंदर लगाएंगे, बिल्कुल भी जगह ना बचे। इस तरह से इस पर इसका लेपन कर दें अंदर पूड़ी पे एक साइड में। देखिए अच्छे से हाथ से फैलाते हुए इस पर लगा दें। बहुत जल्दी से बनकर तैयार हो जाते हैं फ्रेंड्स, और सभी को बहुत पसंद आते हैं। जब इसकी लेयर खुलती हैं तो बहुत ही अच्छी लगती हैं। गोल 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 लेयर जब इसकी खुलेंगी तो सभी को पसंद आएंगी। अब इस पर फिर से हम इसे अरारोट का और घी का जो पेस्ट बनाया है वो लगा देते हैं। पूरी पूड़ी पे अच्छे से इसका कोट कर देंगे, बिल्कुल भी जगह नहीं बचनी चाहिए। थोड़ा थोड़ा सभी में लगा देंगे। इस तरह से लगाते रहिएगा। और फिर तीसरी पूड़ी लगा देते हैं। सभी को हम इस तरह से इसमें लगा देंगे लेयर को बनाने के लिए। पूड़ी लगाने के बाद इसके ऊपर फिर से हमें इसी तरह से लगाना है जो हमारा जो पेस्ट है वो इस तरह से। और फ्रेंड छोटी बड़ी है तो वो रखने के बाद थोड़ी खिंच जाती है, इसलिए ऐसा हाथ से बड़ी करके बराबर की कर दें, टूटेगी नहीं। फिर से हम यही लगाएंगे और सारी पूड़ी हमने इस पर लगा दी है। ये तो और कितनी छोटी हो गई है। इसी तरह से इसे फैलाकर बराबर कर देंगे। फ्रेंड्स इस होली पर आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, सभी को पसंद आएगी और बहुत ही अच्छी लगती हैं और बिल्कुल खिली खिली, जिनके मुंह में दांत नहीं होते वो भी बड़ी आसानी से खा सकते हैं। अब हम इसे इस तरह से फोल्ड करेंगे, बिल्कुल बहुत बारीक बारीक इस तरह से घुमाते हुए हल्के हाथ से इसे हम फोल्ड करेंगे इस तरह से। देखिए पूरे का एक रोल बना लिया है अच्छे से। खूब आप और भी लंबा कर सकते हैं इसे। अब इस, इस चाकू की मदद से इसके लिए कट करेंगे। पहले नंबर की ये है, इसे हटा देते हैं।
एक साइड में रखेंगे। और जितनी आप पतली काटना चाहें पतली काट सकते हैं, मोटी काटना चाहें मोटी काट सकते हैं। और पतली काटने में ही अच्छी है, जितनी पतली काटेंगे उतनी ही अच्छी बनेंगी मठरी। इस तरह से इसे काट लेंगे हम सभी को। ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स, कोई गड़बड़ ना हो और सभी के यहाँ अच्छे से बन पाए। मेरी वीडियो कुछ थोड़ी बड़ी हो जाती है क्योंकि मैं आपको विस्तार से बताने की कोशिश करती हूँ। और ये जो हमारी जो लेयर है साइड की, तो इसे हम नीचे की साइड में इस तरह से चिपका देंगे क्योंकि ये खुले ना। इसको उठा के ऐसे यहाँ पे हम इसे करके इस तरह से इसे यहाँ चिपका देंगे। और अगर हम ऐसे सादा सादा बेल देंगे तो ये सभी खुल जाएंगी कढ़ाई में। जब हम इसे सेकेंगे तो खुल जाएंगी। इस तरह से यहाँ पे इसे प्रेस कर दें इस तरह से। सभी को इसी तरह से मैंने कर दिया है, देखिए। और अब बेलने के टाइम पे भी इसका ध्यान रखना है क्योंकि ये नीचे की साइड रखनी, जिस साइड से बेलन चलेगा उस साइड नहीं, बेलन की नीचे वाली साइड में इसे हमें रखना है। इस तरह से इसे बेल लेंगे हल्के हाथ से, देखिए। इसी तरह से सभी को बेल के इतना बड़ा कर लेना है। और फ्रेंड्स, आप इसे 10 से 15 दिन तक आराम से खा सकते हैं। देखिए इस, इसका विशेष ध्यान रखना है, इसे हमें नीचे की साइड में ही रखना है। इस तरह से रख के इसकी बिलाई करनी है बेलन से, उसे ऊपर की साइड में बिल्कुल भी ना रखें, सारी लेयर खुल जाएंगी नहीं तो। आप कहीं सफ़र में जा रहे हैं तो आप बना के इसे अच्छी तरह से ले जा सकते हैं, इसका ध्यान रखना है। अब सेकते टाइम भी इसका ध्यान रखना है। देखिए ऑयल हो गया है गरम, अब हम इसे सेकना करते हैं तैयार। देखिए एक मठरी डालकर देख लिए मैंने, बिल्कुल गरम है ऑयल। देखिए फ्रेंड्स, अब जो हमने इसे चिपकाया था लेयर को, इसके लिए हमें ऊपर की साइड रखना है। अगर हम नीचे की साइड रख देंगे तो सारी मठरी हमारी इसी में तेल में ही खुल जाएंगी। इनका जो चिपकाया तरे पे वो साइड ऊपर की साइड में ही रखना है। देखिए इस साइड को हमें ऊपर ही रखना है। अगर हमने नीचे की साइड में कर दिया तो सारी हमारी कढ़ाई में ही इसकी लेयर खुल जाएंगी, अच्छी नहीं बनेंगी मठरी। देखिए अच्छे से सिक गई हैं, अब इन्हें पलट देते हैं, एक भी लेयर नहीं खुलेगी। ये दो तीन खास ट्रिक है, इनका विशेष ध्यान रखें, बहुत ही अच्छी सी मठरी बनकर तैयार होंगी।
अभी मैं आपको दो प्रकार की मठरी और बनाना सिखाऊंगी जो कि बहुत ही जल्दी से बन जाएंगी। आज मैंने लेयर वाली मठरी की वीडियो डाली है, कल और परसों मैं आपको दो तरह की मठरी की वीडियो और शेयर करूंगी आपके साथ। आटा लगाने का सेम प्रोसेस रहेगा, लेकिन मठरी अलग-अलग तरीके से बनाई जाएंगी। और फ्रेंड्स कमेंट करके बताइएगा मठरी कैसी बनी, ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा। होली का सीज़न है, सभी के यहाँ बनानी है मठरी, सभी के यहाँ बनेंगी। गुजिया है, मठरी है, नमकीन सेव है और शक्कर पारे हैं, सब कुछ बनता है होली के टाइम पे। देखिए अब सबकी लेयर अलग-अलग दिख रही है, एक एक लेयर अलग हट जाएगी इसकी। एकदम हमारी मठरी सिक कर हो गई है तैयार। जो बची हुई है उन्हें भी सेक लेते हैं। देखिए सभी को मैंने इस तरह से इसे मतलब सेकने में और बिलाई करने पर विशेष ध्यान रखना है, उसे वहाँ पर चिपकाना है कोने को, और जब हम इसमें डालें तो उस साइड को ऊपर की साइड रखें घी में डालते समय। अगर हमने अंदर की साइड रख दिया तो सारी लेयर हमारी तेल में ही खुल जाएंगी, तो हमारी मठरी अच्छी नहीं बनेगी, क्योंकि उनके अंदर तेल ज़्यादा चला जाएगा। इसी तरह से सभी को सेक कर तैयार कर लेते हैं फ्रेंड्स। देखिए हमारी मठरी बनकर हो गई है तैयार। फ्रेंड्स आप भी बनाइएगा, खाइएगा और मुझे बताइएगा मठरी कैसी बनी। एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा इस होली पर मठरी को। देखिए लेयर वाली मठरी बनकर तैयार हैं, छोटे बड़े सभी को बहुत पसंद आएगी। आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। फ्रेंड्स राधे राधे।